नमस्ते, मैं ललित खत्री और अब नमस्ते को अपनी आदत में शामिल कर लीजिए, क्योंकि भारतीय परंपरा का ये नमस्ते अब दुनिया को कोरोना वायरस से बचा रहा है। ये नमस्ते कोरोना वायरस से कैसे बचा रहा है, चलिए आज हम आपको विस्तार से बताते हैं।
Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
दरअसल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जन औषधि दिवस पर देशवासियों से अनुरोध किया है कि पीछे लौट जाइए, कोरोना वायरस को भगाना है तो हाथ मत मिलाइए, नमस्ते को अपनाइए। और पीएम मोदी की यह अपील पूरी दुनिया के नेताओं ने सुन ली है। इसके बाद पूरी दुनिया आगे ग्रीटिंग्स के लिए बढ़े हुए हाथ को नजरअंदाज करते हुए दोनों हाथ जोड़कर नमस्ते कर रही है। वहीं शुक्रवार को सोशल मीडिया पर तब अचानक नमस्ते ट्रेंड करने लगा जब अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने वाशिंगटन आए आयरलैंड के प्रधानमंत्री लियो वर्नाडकर से न तो हाथ मिलाया और न ही गले मिले, बल्कि उन्होंने बड़े ही आदर के साथ उन्हें नमस्ते किया। इसी के साथ पिछले दिनों जब डोनाल्ड ट्रंप भारत आए थे तो भारत ने उनके स्वागत में नमस्ते ट्रंप ही कहा था। नमस्ते सिर्फ ताज़ा ताज़ा भारत से ही गए डोनाल्ड ट्रंप नहीं कर रहे, बल्कि कोरोना वायरस से संक्रमण से बचने के लिए पूरी दुनिया नमस्ते कर रही है। 11 मार्च को लंदन के पालाडियम में प्रिंस चार्ल्स भी नमस्ते करते देखे गए थे। प्रिंस चार्ल्स का यह वीडियो उस समय वायरल हुआ जब प्रिंस ऑफ वेल्स ने अपने सामने आए मेहमान के स्वागत में हाथ आगे बढ़ाया और अचानक दूसरा हाथ आगे कर कर उन्हें नमस्ते कर अभिवादन किया। पिछले दिनों फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन ने भी स्पेन के राजा और रानी को नमस्ते किया। उन्होंने अपने पारंपरिक हाथ मिलाने की परंपरा को भारतीय परंपरा से बदलते हुए नमस्ते को अपनाया। आपको बता दें कि यूरोपीय स्वास्थ्य अथॉरिटी ने भी लोगों से हाथ मिलाने और गले मिलने से मना किया है। अथॉरिटी ने अपने बयान में कहा कि वायरस त्वचा के संपर्क में आने से फैलता है, इसलिए दूरी बनाए रखें। वहीं कोरोना वायरस के प्रकोप से बचने के लिए इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने भी अपने देशवासियों को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर भारतीय परंपरा सत्कार के तरीके को अपनाने की सलाह देते हुए कहा कि कोरोना वायरस को फैलने से बचाने के लिए एक दूसरे से हाथ ना मिलाएं, बल्कि नमस्ते करें। इसी के साथ नेतन्याहू के नमस्ते किए जा रही इस फोटो को दुनिया इन इंडिया इन इजराइल ने ट्वीट किया, जिसे अभी तक 11,000 से अधिक लोग रीट्वीट कर चुके हैं, जबकि तैंतालीस दशमलव पाँच हजार लोग लाइक कर चुके हैं। भारत की नमस्ते की परंपरा सिर्फ यही नहीं रुकी, बल्कि एक ये ब्रिटेन में भी लोगों को कोरोना वायरस से बचाने की मुहिम में जुटी हुई है। ब्रिटेन के राजकुमार प्रिंस चार्ल्स जब अपने मेहमानों का स्वागत करने पहुंचे तो उन्होंने भी अपनी पारंपरिक स्वागत किए जाने और गले मिलने की परंपरा को दरकिनार करते हुए अपने दोनों हाथ जोड़कर अभिवादन स्वरूप नमस्ते कहा। वहीं दूसरी ओर यूनिसेफ की world wide ambassador Priyanka Chopra ने भी कोरोना वायरस के विश्व भर में बढ़ते प्रकोप को देखते हुए नमस्ते करने की अपील की है। उन्होंने कहा कि यह लोगों का सत्कार का पुराना तरीका है, लेकिन यह समय विश्व के बदलाव का है। नमस्ते करें, स्वस्थ रहें। वहीं सलमान खान ने भी अपने फैंस और देशवासियों से सोशल मीडिया पर लोगों से अपनी परंपरा में वापस मुड़ने की गुजारिश की है और नमस्ते करने की अपील की है। साथ ही अनुपम खेर ने भी संक्रमण से बचने के लिए नमस्ते को अपनाने की सलाह देते हुए कहा कि अगर वायरस के संक्रमण से बचना है तो नमस्ते अपनाइए। यह हाइजेनिक, फ्रेंडली और एनर्जी का केंद्र भी है। लेकिन क्या आपको पता है कि नमस्ते का यह ट्रेंड एम्स की एक वैज्ञानिक, एक डॉक्टर ने अभियान के तौर पर चलाया था। ये एम्स के डॉक्टर हैं विजय गुजर। इन्होंने ही पिछले वर्ष नवंबर अंत में संक्रमण के देश में बढ़ते मामलों को देखते हुए नमस्ते अभियान चलाया था। डॉक्टर गुजर के मुताबिक दुनिया भर में संक्रमण बहुत तेजी से बढ़ रहा है, जिसके चलते मैंने यह अभियान चलाया था। तब मैंने नो टच पॉलिसी, दूर से नमस्ते जी बोलें, मुस्कुराहट फैलाएं, इन्फेक्शन नहीं कहा था। उसके बाद दुनिया भर में कोरोना प्रकोप फैलता गया और आज नमस्ते ही नमस्ते है।